चोदा एप्रिल 1990 को ली गई ये तस्वीर बहुत खास है इस तस्वीर में बाबा साहब डुक्टर अम्बेटकर की पत्नी सवीता अम्बेटकर भारत के ततकालिन राष्ट्रपती आरवंकिट रमन के हाथो बाबा साहब को मिला भारत रतना आवोर्ड ले रही हैं 31 मार्च 1990 को भारत सरकार ने बाबा साहब को मरणो प्रांथ भारत रतन देने का एलान किया था इसलिए 31 मार्च को बाबा साहब को भारत रतन मिलने के तोर पर भी याद किया जाता है भारत की सरकारों ने बाबा साब के महापरी निर्वान के 33 सालों बाद उन्हें सम्मान से नवाजा था देश के सम्विधान निर्माता और भारत के निर्मान में बेह दहम भूमी का निभाने वाले डोक्टर अमबेटकर की बहुत लंबे समय तक अंधेखी की जाती रही जबकि उससे पहले कई लोगों को ये वोड दिया जा चुका था इंद्रा गांदी ने तो जीते जी खुद को ही भारत रतन से सम्मानित करवा लिया था लेकिन डोक्टरमबेटकर को लेकर कॉंग्रेस सरकार से लेकर जन्ता पार्टी और गढ़भन्दन सरकारों ने आनकानी की लेकिन बाबा साब के अमुल्ले योगदान को असली सम्मान मिला वीपी सिंग सरकार के समय विपी सिंग कई दलों के समर्थन से सरकार चला रहे थे उस समय मंडल कमिशन की सिफारिशे लागू करने को लेकर भी बहुजन विचारधरा वाली पार्टियां दबाव बना रही थी इन सबका ही नतीजा था कि विपी सिंग ने ना सिर्फ बाबा सहाब को भारत रतन से नवाजा बलकि मंडल कमिशन की सिफारी से भी लागू की BSP सुप्रीमों मायवती कई बार कह चुकी हैं कि BSP के दबाव में ही डॉक्टर अम्बेटकर को भारत रत्न से नवाजा गया था उनके दियांत के बाद भी तो उनके अन्याई कांग्रेश पार्टी से वो गुहार करते रहे अपील करते रहे कि बावा साथ डॉक्टर अम्बेटकर को भारत रतन की उपादी से सम्मानित किया जाए लेकिन दुख की बात यह है कि कांग्रेश पार्टी की हकूमत में तो देरत रतन की उपादि से कब सम्मानित किया गया आपकी मंदल कमिशन की रपोर्ट पिछड़े वरग के लोगों को आरक्षन देने के लिए आपके मंदल कमिशन की रपोर्ट कब लागू हुई थी जब 1989 में केंदर में सत्ता परिवर्तन हुआ और 1989 में हमारे पहली बार तीन म 1989 में 29 लोगसभा की सीट से चुनाब जीत कर आई थी उस समय सिरी बीपी सिंग देश के परधान मंतरी बने उन्होंने हमको कहा कि आप सरकार में शामिल हो जाओं हमने सिरी बीपी सिंग को ये कहा हम सता में तो शामिल नहीं होंगे हम आपको भार से संबर्थन दे देंगे लेक मंडल कमिशन की रिपोर्ट आगी है आप इसको लागू कर दो बाबस साथ डॉक्टर अम्बेटगर को जो भारत रतन की उपादी से सम्मानित नहीं किया है इनको सम्मानित कर दो तो आप लोगों को जानकर ये अच्छा लगेगा कि उस समय तो हमारे विशे सागरे पर सेरी बीपी सिंग ने फिर मंडल कमिशन की रिपोर्ट को लागू किया पिछडे वरक के लोगों को सरकारी नोकरियों में शिक्षा में अन्य और छेत्रों में इनको अरक्षन की सुविदादी और दलितों के मस्या परम पुझे बाबा साथ डॉक्टर अम्बेटगर को भारत रतन की उपादी से भी सम्मानित किया गया दरसल काशिराम सहाब उस दोर में बाबा सहाब को घर-घर तक ले गए थे हजारों किलोमेटर की साईकल यात्रा के दोरान उन्होंने बाबा सहाब के विचारों को ना सिर्फ जन-जन तक पहुझाया बलकि देश के मुझूदा राजनिती में बाबा साहब का कदोर भी बढ़ा कर दिया उसके बाद 1984 में बियस्पी की स्थापना से तो बहुजन नायक और बहुजन विचारधारा मुख्यधारा में आ गई इन सब का असर हुआ कि बाबा साहब को भारत रत्रन जैसा बड़ा सम्मान दिया गया बहुजन समाज में आई जागरती से नेता समझ गए थे कि अब इन लोगों को नराज करके सरकारे नहीं बनाई जा सकती दरसल बाबा साहब को भारत तत्र देने में हुई देरी के पीछे एक सोची समझी साजिश के बूँ आती है कॉंग्रेस और बाकी दल नहीं चाहते थे कि बाबा साहब का कद भारती राजनिती में और बड़ा हो बहुत ये शातिराना तरीके से बाबा साहब को पहले सिर्फ दलितों का नेता बता कर प्रचारित किया गया और बाद में उनके योगदान और महत्व को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया दिल्ली में देहांत के बाद बाबा साहब का शव मुंबई भेजने के पीछे भी यही कहा जाता है कि नहरू नहीं चाहते थे कि दिल्ली में बाबा साहब की समाधी बने क्योंकि दिल्ली सत्ता का केंद्र है दिल्ली में गांधी की समाधी पहले सी थी इसलिए नहरू ने बाबा साहब का शव मुंबई भिजवाने के लिए चतुराई दिखाई अंबेटकर वादी विचार धरक के मजबूत होने का मतलब है बहुजन समाज के लोगों में राजनितिक चेतना पैदा होना लेकिन पार्टियां ऐसा नहीं चाहती थी इसके उलट कॉंग्रेस जैसी पार्टियां चंद दलीतों को अपना चमचा बना कर रखती थी लेकिन मान्यवर काशी राम के अंदोलन ने बाबा साहब को एक बार फिर से जिन्दा कर दिया था आज बच्चे बच्चे की जुबान पर जैभीम का नारा है और बाबा साहब को पूरी दुनिया सलाम कर रही है बाबा साहब अब सिर्फ भारत रतन नहीं बलकि विश्वरतन बन चुके हैं बिरो रिपोर्ट दशोद्र ना भूलें